हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका ग्लोरी स्टडी पॉइंट क्लासेस में। मैं Shivam sharma. Students, class twelfth के स्टूडेंट के एग्जाम को लेकर हमारे प्रधानमंत्री जी ने आज बहुत ज़बरदस्त फैसला ले लिया है। यानी स्टूडेंट्स जो चाह रहे थे कि हमारे class 12th के एग्ज़ाम कैंसिल कर दिए जाएं, तो उस पर आज साढ़े पाँच बजे हमारे प्रधानमंत्री जी ने बैठक बिठा के उसके के लिए एक ज़बरदस्त निर्णय, स्टूडेंट के पक्ष में निर्णय को ले जाते हुए उन्होंने अपना डिसीजन सुनाया है। तो इस वीडियो में मैं आपको साफ-साफ बताऊंगा कि आपके एग्ज़ाम को लेकर क्या डिसीजन लिया गया है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको इसी तरीके की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो ये तो CBSE बोर्ड और अदर बोर्ड के लिए डिसीजन लिया गया है और यूके बोर्ड के लिए क्या डिसीजन आएगा उसका भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बता दूंगा कि यूके बोर्ड के लिए हमारे प्रधानमंत्री जी ने और शिक्षा मंत्री जी आगे क्या डिसीजन लेंगे उसके बारे में भी इस वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे आप CBSE board class twelfth exam 2021 PM Modi की बैठक में बड़ा फैसला। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे कि CBSE 12th बोर्ड परीक्षा रद्द, यानी प्रधानमंत्री जी ने 12th एग्जाम को, CBSE एग्जाम को क्या कर दिया है, कैंसिल कर दिया। यानी अब जो है class 12th के CBSE बोर्ड के एग्जाम नहीं होंगे। पूरी जानकारी हम यहाँ पढ़ेंगे क्या लिखा हुआ है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को एम्स में भर्ती किया गया है। बता दें कि शिक्षा मंत्री 23 मई को आयोजित हुई उच्च स्तरीय बैठक में सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ चर्चा की उन्होंने और उनसे प्रस्ताव और प्राप्त सुझावों पर विचार करने के पश्चात, ठीक है, उन्होंने क्या करा था, पश्चात मंगलवार को सुबह 11 बजे बोर्ड परीक्षाओं को लेकर घोषणा करने वाले थे, किंतु तबीयत खराब होने की वजह से ये संभव नहीं हो पाया। हालांकि शाम को साढ़े पाँच बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक उच्च स्तरीय बैठक बुलाई, यानी हाई लेवल की उन्होंने क्या करी, बैठक बुलाई और उसमें बैठक में परीक्षा को रद्द करने का निर्णय किया गया। यानी जो बैठक बैठाई गई थी CBSE के लिए, उन्होंने उसमें क्या कर दिया, CBSE बोर्ड की परीक्षा को क्या कर दिया, रद्द कर दिया। यहाँ लिखेंगे पीएम मोदी की बैठक में बड़ा फैसला, CBSE परीक्षा हुई रद्द। पिछले साल की तरह यदि कुछ छात्र परीक्षा देने की इच्छा रखते हैं, देखो ये डिसीजन बहुत अच्छा है कि अगर कुछ स्टूडेंट क्या कहते हैं इच्छा रखते हैं एग्जाम देने की, तो स्थिति अनुकूल होने पर CBSE उनको ये विकल्प क्या करेगा, प्रदान करेगा। यहाँ पे देखिए अभी अभी देखें, अभी बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज़ है, सात चौबीस पी एम यानी एक जून दो हज़ार इक्कीस बारहवीं की परीक्षा क्या हुई, हुई रद्द। पीएम की बैठक में बड़ा फैसला, CBSE की बारहवीं की परीक्षा हो गई है रद्द। ठीक है, तो अब मैं आपको बता दूं, जैसा कि CBSE बोर्ड ने अपनी class 12th की परीक्षा को क्या कर दिया है, रद्द कर दिया है कोरोना वायरस को देखते हुए, तो उत्तराखंड बोर्ड भी अपना डिसीजन जल्दी सुना देगा। एक दो दिन के अंदर हमारे शिक्षा मंत्री भी क्या करेंगे, इस पर फैसला ले लेंगे। और यहाँ पे भी अब पॉसिबिलिटी बन रही है कि class 12th के एग्जाम को क्या कर दिया जाएगा, कैंसिल कर दिया जाएगा। तो आप ये मान के चलिए कि अभी तक जो यहाँ पे केसेस बन रहे थे एग्जाम को करवाने के, पर CBSE के इस डिसीजन के बाद हमारे एग्जाम जो उत्तराखंड बोर्ड के यहाँ पे एग्जाम होने हैं उन पे भी अब क्या होगा, कैंसिलेशन हो सकता है, यानी एग्जाम क्या हो जाएंगे, अब आप ये मान के चलिए कि पूरी श्योरिटी हो गई है कि यहाँ पे भी class 12th के एग्ज़ाम क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। तो जैसे ही हमारा उत्तराखंड का अपडेट आता है तो उसका वीडियो भी मैं लेटेस्ट अपडेट आपको अपलोड करके दे दूंगा, जिससे आपको क्या होगा, उत्तराखंड बोर्ड के एग्ज़ाम की भी जानकारी मिल जाएगी। और आप सभी स्टूडेंट टेंशन ना लीजिए, जो भी डिसीजन आएगा उसका अपडेट आपको मिल जाएगा। बिल्कुल फ्री माइंड रहिए। एग्ज़ाम आपके भी अगर CBSE के एग्ज़ाम कैंसिल हुए हैं तो आपके एग्ज़ाम को लेकर भी जल्द से जल्द क्या आ जाएगा डिसीजन, एक या दो दिन के अंदर आपको डिसीजन मिल जाएगा। तो आइए अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे। अब आते हम सपोर्ट करते हैं class 12th के जो उत्तराखंड बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी, कि ताकि उनका एग्ज़ाम क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया जाए, जैसा CBSE का एग्ज़ाम कैंसिल किया गया है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट नेक्स्ट अपडेट के साथ, न्यू अपडेट के साथ जो उत्तराखंड बोर्ड के लिए होगी। ठीक है, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.